वेलकम दोस्तों, क्या हो रहा है? मैं शुभम त्यागी और आप देख रहे हैं Business Mindz, जहाँ से आप तक पहुँच जाती है लेटेस्ट business news एक सिंगल वीडियो में। तो शुरू करते हैं आज की न्यूज़। पहली खबर में TCS दुनिया की सबसे ज़्यादा वैल्यू की आईटी कंपनी बन गई है। इसके लिए कंपनी की ओवरऑल वैल्यूएशन 169.25 बिलियन डॉलर्स के ऊपर पहुंच गई है, जो कि अभी की सबसे ज़्यादा वैल्यू की आईटी कंपनी एक्सेंचर से 0.4 बिलियन डॉलर ज़्यादा है। इसके साथ ही TCS India की भी सबसे ज़्यादा वैल्यू की फर्म बन गई है Reliance को ओवरटेक करके। फाइनेंशियल ईयर 2021 में पहले क्वार्टर में कोरोना वायरस की वजह से इंडियन आईटी कंपनीज का बिजनेस काफ़ी ज़्यादा प्रेशर में था, बट उसके बाद यूएस और Europe की काफ़ी सारी कंपनीज डिजिटल ले जाना चाहती थी अपने बिजनेस को कोविड नाइन्टीन की वजह से, जिसके बाद इंडिया की आईटी कंपनीज का बिजनेस काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है सेकेंड और थर्ड क्वार्टर में। साथ ही पिछले क्वार्टर में इंडिया की ज़्यादातर आईटी कंपनीज ने रिकॉर्ड प्रॉफिट्स भी बुक किए हैं। अगली खबर में इंडिया ने टिकटॉक और 58 और चाइनीज ऐप्स के ऊपर परमानेंट बैन लगा दिया है, जिनको पहले टेम्परेरी बैन किया गया था। इसके लिए गवर्नमेंट ने उनकी प्राइवेसी पॉलिसीज़ के लिए उनसे एक रिस्पॉन्स मांगा था और अब गवर्नमेंट को उनके रिस्पॉन्स मिलने के बाद गवर्नमेंट का कहना है कि वो इंडियन यूजर्स की प्राइवेसी के लिए उनके दिए गए रिस्पॉन्स से सेटिस्फाई नहीं है और टिकटॉक और इन बाकी 58 ऐप्स को इंडिया के अंदर अब परमानेंट बैन कर दिया गया है। अगली खबर में Apple के ऊपर इटली के अंदर एक ऑर्गेनाइजेशन ने लीगल केस किया है, जिसके अंदर उनका कहना है कि Apple अपने यूजर्स को बैटरी पावर और सॉफ्टवेयर अपडेट्स के लिए मिसलीडिंग यानी कि गलत इन्फॉर्मेशन देता है, जिससे वो नए मॉडल्स को परचेज करें। इससे पहले भी Apple के ऊपर काफ़ी सारी ऑर्गेनाइजेशंस ने ये इल्ज़ाम लगाए थे कि Apple नए मॉडल्स को लॉन्च करने के बाद अपने पिछले मॉडल्स को स्लो कर देता है, जिससे उनके नए मॉडल्स की सेल बढ़ सके। और इसके साथ इस ऑर्गेनाइजेशन का ये भी कहना है कि वो Europe के ही देश पोर्चुगल के अंदर भी Apple के ऊपर एक लीगल केस को रजिस्टर करेंगे। और अभी कुछ टाइम पहले ही Apple ने अमेरिका के अंदर एक लीगल लॉ सूट को सेटल किया था 113 मिलियन डॉलर्स को देकर। और इंडिया के road transport minister Nitin Gadkari ji ने एक रीसेंट इवेंट में रिक्वेस्ट की है आईआईटीएन से कि वो सीमेंट और स्टील के एक ऑल्टरनेटिव के लिए रिसर्च करे। इसके लिए उनका कहना है कि स्टील के प्राइसेस पिछले कुछ समय में काफ़ी ज़्यादा बढ़े हैं और लास्ट सिक्स मंथ्स के अंदर स्टील के प्राइसेस 65 परसेंट तक बढ़ चुके हैं, जिसके बाद उनका कहना है कि इनका एक ऑल्टरनेटिव निकाला जाना ज़रूरी है जिससे इंडिया के ओवरऑल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की स्पीड तेज़ी से चलती रहे। अगली खबर में Tata Power को इंडिया की सबसे बड़ी इलेक्ट्रिसिटी कंपनी एनटीपीसी से 1200 करोड़ का एक ऑर्डर मिला है 320 मेगावाट्स के सोलर पावर प्लांट को सेटअप करने के लिए। Tata Power India की सबसे बड़ी सोलर पावर प्लांट की कंपनी है, जो कि इंडिया के अंदर कई बड़े प्रोजेक्ट्स को डेवलप कर चुकी है। अगली खबर में Bata के ग्लोबल सीईओ का कहना है कि वो ट्रेनिंग और फिटनेस अपैरल को भी टेस्ट कर रहे हैं मार्केट के अंदर लॉन्च करने के लिए। इंडिया के अंदर Bata सबसे बड़ी फुटवेयर की कंपनी है, जिसके साथ ही उनका कहना है कि वो इन प्रोडक्ट्स को ग्लोबल मार्केट्स में लॉन्च करने के बाद इंडिया के अंदर भी लॉन्च करेंगे। और साथ में Pallonji ग्रुप 400 करोड़ का इन्वेस्टमेंट करेंगे गुरुग्राम में एक हाउसिंग प्रोजेक्ट को डेवलप करने के लिए। और साथ में महिंद्रा एंड महिंद्रा के चेयरमैन आनंद महिंद्रा का कहना है कि 2030 तक इंडिया के ऑटोमोबाइल मार्केट में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स नॉर्मल डीजल और पेट्रोल व्हीकल्स से ज़्यादा सेल होंगे। इसके लिए उनका कहना है कि अगले तीन से पाँच साल में इंडिया के अंदर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए ज़रूरी इंफ्रास्ट्रक्चर यानी कि चार्जिंग स्टेशंस और वगैरह बहुत तेज़ी से डेवलप होंगे, जिसके बाद धीरे धीरे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की सेल इंडिया में बहुत तेज़ी से बढ़ेगी।
और इसकी एक और वजह है कि 2021 में टेस्ला ने भी कहा है कि वो India के अंदर एंट्री करेंगे और यूजुअली टेस्ला जब भी किसी देश के अंदर एंट्री करता है तो उस देश के अंदर चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को खुद ज़्यादा डेवलप करता है, जो कि उन्होंने चाइना के अंदर भी किया था। जब वो चाइना के अंदर उन्होंने एंट्री की थी तब वहाँ पर भी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए कोई ज़्यादा चार्जिंग स्टेशन नहीं थे, बट टेस्ला क्योंकि उनकी खुद की कार ही इलेक्ट्रिक व्हीकल है तो वो उनके लिए काफ़ी ज़्यादा चार्जिंग स्टेशन को डेवलप करते हैं अपने प्रोडक्ट को सेल करने के लिए नेचुरली, जिससे उस देश का इलेक्ट्रिक व्हीकल इकोसिस्टम बहुत तेज़ी से डेवलप होता है। और इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में Okinawa group जो कि टू व्हीलर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स बनाते हैं, वो 150 करोड़ के इन्वेस्टमेंट से नए प्लांट को सेटअप करेंगे राजस्थान के अंदर। ऑलरेडी कंपनी का एक प्लांट है राजस्थान में और इस प्लांट के अंदर वो 10 लाख तक एनुअली इलेक्ट्रिक टू व्हीलर्स को बनाने के लिए प्लान कर रहे हैं। इसके साथ ही कंपनी का कहना है कि वो अभी 92% लोकलाइजेशन पर काम कर रहे हैं, यानी कि ओवरऑल प्रोडक्ट जो उनके टू व्हीलर्स के डेवलपमेंट में लगते हैं वो 92% India के ही होते हैं और आने वाले टाइम में यानी नियर सिक्स मंथ्स के अंदर, छः महीने के अंदर वो 100% लोकलाइजेशन के ऊपर पहुंच जाएंगे। Tourism मिनिस्ट्री का कहना है कि वो कारगिल को एक एडवेंचर Tourism डेस्टिनेशन के रूप में डेवलप करना चाहते हैं। इसके लिए tourism ministry international level tourism infrastructure को डेवलप करने के लिए प्लान कर रही है कारगिल और लद्दाख के अंदर। India में इतने सारे हिस्टोरिकल प्लेसेस, ट्रॉपिकल फॉरेस्ट और बीचेस होने के बाद भी सिर्फ 6 लाख टूरिस्ट आते हैं दुनिया भर से हर साल, जबकि चाइना जहां पर इतनी ज़्यादा चीज़ें नहीं हैं उसके बाद भी 60 लाख से ज़्यादा टूरिस्ट वर्ल्ड वाइड विजिट करते हैं चाइना को। तो अब फाइनली गवर्नमेंट को Tourism को डेवलप करने पर काफ़ी तेज़ी से काम करना चाहिए, क्योंकि इकोनॉमी के ओवरऑल डेवलपमेंट में Tourism एक बहुत मेजर रोल प्ले करता है। और यूपी के RERA ने 2.5 करोड़ की पेनल्टी लगाई है 11 अलग अलग डेवलपर्स पर नॉन कंप्लायंस के लिए। Real estate regulatory authority act को 2016 में स्टार्ट किया गया था रियल एस्टेट और प्रॉपर्टी के सेक्टर में ट्रांसपेरेंसी के लिए, जिसकी वजह है कि पहले के टाइम में काफ़ी सारे डेवलपर्स टाइम पर प्रॉपर्टी को डिलीवर नहीं करते थे। अगली खबर में India के इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरर Dixon को नोकिया के स्मार्टफोन्स को मैन्युफैक्चर करने के लिए ऑर्डर मिला है। इससे पहले Dixon के ही सब्सिडियरी कंपनी पैजेट इलेक्ट्रॉनिक्स को भी मोटोरोला के स्मार्टफोन्स को डेवलप करने के लिए ऑर्डर मिला था। India के अंदर स्मार्टफोन्स मैन्युफैक्चरिंग काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही है और इस डील के अंदर HMD ग्लोबल, जो कि नोकिया के स्मार्टफोन्स को मार्केट करती है दुनिया भर में, उन्होंने नोकिया के स्मार्टफोन्स के प्रोडक्शन के लिए ऑर्डर दिया है Dixon को। फाइनली दोस्तों, आज का वीडियो आपको पसंद आया तो इसे लाइक करें और चैनल को कर सकते हैं सब्सक्राइब, जिससे लेटेस्ट business news पहुंच जाए आप तक। तो सीखते रहिए दोस्तों और बढ़ते रहिए और मिलता है अगले वीडियो में।